So hi everyone, uh, in this video we are going to talk about inbuilt data structures. अब देखो यार In-built Data Structures की ज़रूरत क्या है। देखो लेट सपोज आपको एक प्रॉब्लम दे दी गई, इंटरव्यू में आपको एक प्रॉब्लम दे दी गई। अब उस प्रॉब्लम को एनालाइज करके आपको ये लगा कि उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन जो है हम एक Stack को यूज़ करके निकाल सकते हैं, ठीक है, ग्रेट। अब यार खुद से सोचो कि आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या पूरा स्टेट पूरा Data Structures बनाने बैठोगे क्या? मतलब स्टार्टिंग से अपना खुद का पुश फंक्शन लिखोगे, स्टार्टिंग से अपना खुद का पॉप फंक्शन लिखोगे एंड then आप उस Stack को यूज करोगे? नहीं। अगर हम ऐसा करने बैठ गए तो भाई साहब इंटरव्यू में सिर्फ एक ही प्रॉब्लम सोल्व कर पाएंगे, ठीक है। So which is not actually needed, ठीक है, उसकी ज़रूरत है नहीं आपको। आपको खुद का Data Structure वहाँ पे इनबिल्ट डेटा, आपको खुद का Data Structures वहाँ पे बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो यार क्या है कि हर एक लैंग्वेज के अंदर खुद के data structures, inbuilt data structures बने हुए हैं, ठीक है। हम लोगों ने देख लिया है कि how to actually implement the stack, ठीक है, using array and using link list, ठीक है, तो वो हमने देख लिया है, that is great. But actual में हमें coding प्रॉब्लम्स को सोल्व करने के लिए we will not be creating our own data structure, our own stack, ठीक है, instead will be using the inbuilt data structure, ठीक है, जो कि हर एक लैंग्वेज ने अपना अपना बना करके रखा हुआ है, ठीक है। सो पहले सबसे बात करेंगे हम C++ के Data Structure की। तो C++ ने भी एक लाइब्रेरी बना करके रखी है जहाँ पे आप उसको इंपोर्ट करके और उसका Stack, In-built Stack यूज़ कर सकते हो, और फिर आप उस पर जितने भी हमने ऑपरेशन अभी तक देखे, S dot pop, S dot push, इस तरह के पुश पॉप ऑपरेशन आप लोग उस पर परफॉर्म कर सकते हो। So let's directly move to the C++ part. Great. So so this is a website hacker earth dot com, और आप अगर सीधा सीधा सर्च करोगे hacker earth S T L, so you will get the very first link. तो आप उसको क्लिक करना है और आपको कुछ इस तरीके का ये बड़ा एक लंबा सा ब्लॉग दिखेगा। नाउ अब देखो है क्या यार यहाँ पे। सो, इसने यहाँ पे पहले बता रखा है कि stack is a container which follows the LIFO, ये सब चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। The element which is inserted last will be extracted first, ये सब चीज़ें हम बात कर चुके हैं। यहाँ पे एक डिक्लेरेशन कर रखी है इन्होंने Stack ऑफ इंट, ठीक है। अब stack of int, stack of is int is nothing but यहाँ पे एक्चुअली ये बता रहा है आपको कि आपको एक Stack क्रिएट करना है, आपको एक Stack क्रिएट करना है मेमोरी के अंदर, और उसका टाइप क्या होने वाला है, इंटीजर। मींस इस एस के अंदर आप सारी की सारी वैल्यूज इंट टाइप की रखने जा रहे हो, इस Stack के अंदर आप सारी की सारी वैल्यूज इंट टाइप की रखने जा रहे हो, ठीक है, ग्रेट। अब कह रहा है कि some of the member functions of stack are push, pop, top, empty, size. तो आप डायरेक्टली इस एस पे ये सारे के सारे ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हो। कैसे, एस डॉट टॉप अगर आप करोगे तो इस Stack के अंदर से जो टॉप पे एलिमेंट होगा वो आपको उठा करके ला देगा। एस डॉट अगर आप पुश करोगे और पुश करने पे इसमें कुछ वैल्यू दोगे, it means इस Stack के अंदर ये वैल्यू फोर पुश हो जाएगी। So this is how you can actually perform all the operations that we created, ठीक है। तो ये चीज़ें हम कर सकते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल आप लोग देख सकते हैं। तो उन्होंने यहाँ पे एक इंपोर्ट कर रखा है, देखो Stack लाइब्रेरी को आपको ध्यान से दिख रहा होगा, Stack लाइब्रेरी को यहाँ पे इंपोर्ट कर रखा है। और फिर उसके बाद मेन फंक्शन के अंदर सीधा उन्होंने क्या करा कि Stack की डिक्लेरेशन की, और बस उसके बाद सीधा आप इस एस पे आप सीधा इस एस पे सारे के सारे ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। सो ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसको पढ़ सकते हो। एंड इसके अलावा और भी अदर Data Structures है। फॉर एग्जांपल अगर आप जो हम लोगों ने अभी लेटेस्ट में Linked List पढ़ा है, लिस्ट पढ़ा है, ठीक है, तो आप उस लिस्ट को भी यहाँ पे, तो लिस्ट के पास सारे के सारे वो फंक्शंस हैं, ठीक है, तो वो हम देख सकते हैं। Let's move to the Java. So Java भी सेम तरीके से आपको एक Stack In-built Stack प्रोवाइड करता है, तो जहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। तो ये इस पैकेज के अंदर रखा होता है। सबसे पहली बात तो Java dot util dot stack इसके अंदर आपको मिलेगा ये। तो इन्होंने सब चीज़ को इंपोर्ट कर रखा है, आप सिर्फ Stack को भी इंपोर्ट कर सकते हो यहाँ से डॉट Stack लिख करके। ग्रेट। अब देखो आपको इंटीजर का Stack क्रिएट करना है, तो you will be writing something like this. It's a generic way of writing, of creating a stack. So you will be writing stack of integer, stack is equals to new stack. Stack class है ना हर एक, तो आप इसका ऑब्जेक्ट बना रहे हो, और जब हम ऑब्जेक्ट बना रहे हैं it means now it it's it will follow all the rules that that has been written in the stack class. तो अब इस Stack पे आप कौन कौन से ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हो, पुश ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है, आप इस पे पॉप ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो, और भी मल्टीपल यहाँ पे देख सकते हो आप। इसमें अगर आप, अ, कोई, कोई आईडीई को फॉलो करते हो तो उसमें आप सब चीज़ें देख लोगे, ठीक है। सो वैसे इसमें लिखा हुआ है ऊपर सबसे कि आप कौन कौन से ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। So this is how you can actually, uh, uh, look for the different functions. Accessing the element, आप पीक फंक्शन यूज़ कर सकते हो सीधा सीधा, ठीक है। जैसे यहाँ पे इसने एस Stack के अंदर पुश करके फिर Stack डॉट पीक कर रहा है, ठीक है। आप पॉप कर सकते हो, पॉप के लिए इसने अलग से दिखा रखा है। There are almost every function is defined, ठीक है, जो आप हम लोगों ने Stack के अंदर बनाए थे और हम Stack को उस पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे थे, तो आप सारे के सारे ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हो by creating stack like this, ठीक है। आपको कोई अपना Stack खुद का बनाने की जरूरत नहीं है। Great, let's look at the stack in Python, ठीक है। Stack को एक बार Python में भी देख लेते हैं। तो Stack को यहाँ पे Python के अंदर आप Stack को किस तरीके से यूज कर सकते हो, सिंपली एक लिस्ट को क्रिएट कर लो यार, ठीक है। ये सबको पता है कि एक लिस्ट है, सिंपल लिस्ट है। अब देखो इस लिस्ट को बेसिकली हम यूज करेंगे Stack की तरह। कैसे करेंगे, अगर देखो आप इसमें अपेंड करते हो, आप इसमें अपेंड करते हो तो ए लेट से यहाँ पे आ गया, बी यहाँ पे आ जाएगा, सी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब देखो इस लिस्ट पे एक ऑपरेशन होता है डॉट पॉप नाम का, ठीक है। तो अगर आप इस लिस्ट पे डॉट पॉप ऑपरेशन परफॉर्म करोगे so it will always fetch the data from the last, ठीक है। So this is how this list can be used as a stack, ठीक है। तो इस लिस्ट को हम एज एन Stack की तरह यूज कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको इस लिस्ट को यूज नहीं करना है so there are other options available. तो आप कलेक्शन को इंपोर्ट करके वहां पे डी, डी क्यू को यूज कर सकते हो, तो this D Q will be acting as your stack, ठीक है। और या फिर आप क्यू के क्यू से लीफो क्यू के यूज कर सकते हो, ठीक है। सो क्यू बेसिकली क्यू की एक इंप्लीमेंटेशन उन्होंने लिख रखी है LIFO queue which will be acting as a stack, ठीक है। सो इन तीनों के लिंक्स मैं आपको डाल दूंगा, C++ का भी, Java का भी एंड Python का भी। तो आप इसको एक बार थोरोली पूरा ऊपर से नीचे तक आराम से देख लो, ठीक है, because इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी।
So in the upcoming videos when we'll be solving a lot of interview problems, classical problems, so you will definitely need this, ठीक है। तो इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। So I hope you have enjoyed the video, और अगर यार आप लोग को मज़ा वज़ा आ रहा है थोड़ा तो प्लीज़ इसको Subscribe वब्सक्राइब कर लो, थोड़ा सा Share वेयर कर दो, ठीक है, थोड़ा अच्छा सा लगेगा मेरे को भी और मैं थोड़ा उत्सुक हो जाऊँगा और अच्छे अच्छे videos बनाने के लिए आप लोग के लिए, ठीक है। So that's all from my side for this video, and in the next video we'll be solving our very first interview problem which is balanced parenthesis. Bye bye for now.